हेलो दोस्तों, आइए शुरू करते हैं आज की क्लास आपके अपने नीलेश के साथ। और आज हम देखेंगे real life sentence of present perfect tense, मतलब हमारे सामान्य जीवन में, सामान्य बोलचाल में जो प्रेजेंट perfect tense के सेंटेंस बोले जाते हैं उसी के हम कुछ उदाहरण देखेंगे। जो नए हैं वे जान लें कि प्रवर्तक स्पोकन इंग्लिश का फुल कोर्स चैनल पर अवेलेबल है, जिसके लिए आपको वीडियो के नीचे चैनल पे नाम पर क्लिक करना होगा, फिर प्लेलिस्ट पर क्लिक करना होगा, जहां पर आपको सारे कोर्सेज की प्लेलिस्ट मिल जाएगी, जिसमें से पावरफुल स्पोकन इंग्लिश कोर्स 2017 पर क्लिक करेंगे तो आपको सारे वीडियो क्रम से मिल जाएंगे। क्रम से देखें और इसे सीखें। नए देखने वाले चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले, बेल बटन पर क्लिक कर ले, यहाँ पर क्लिक करके, ताकि आपको आने वाले नए वीडियो तुरंत मिलते रहें। तो बिना समय गवाए शुरू करते हैं आज की क्लास। इसमें हम बनाएंगे ऐसे वाक्य प्रेजेंट perfect tense से। प्रेजेंट perfect tense का फॉर्मूला एक बार फिर से रिवाइज कर लें कि सब्जेक्ट पहले, फिर हैज या हैव, हेल्पिंग वर्ब दोनों में से कोई एक, फिर वर्ब की थर्ड फॉर्म, perfect tense में third form, then other words. Subject, फिर हैज या हैव, वर्ब की third form, then other words. Has singular के साथ, हैव प्लूरल के साथ और आई और यू के साथ भी हैव का यूज करेंगे। पहला सेंटेंस, वह जा चुका है। चुका है, कोई काम हो गया है, मतलब प्रेजेंट perfect tense. क्लियर कि वर्तमान में कोई काम हो गया है, कोई काम पूर्ण हो गया है, मतलब वह सेंटेंस प्रेजेंट perfect tense का है। Sorry, he has gone, he has gone, वह जा चुका है। वह जा चुकी है, लड़की है तो कहेंगे कि शी हैज गॉन। क्लियर, लड़का है तो ही हैज गॉन, लड़की है तो शी हैज गॉन। राज सो गया है, Raj has slept. Clear, Raj has slept. Singular subject है, राज नाम है, इसलिए हेल्पिंग वर्ब रहेगा हैज, और स्लीप वर्ब है जिसकी थर्ड फॉर्म होगी स्लेप्ट। पापा आ चुके हैं, Dad has come. Come first form और थर्ड फॉर्म दोनों सेम होगी, कम कैम कम, इसलिए कंफ्यूज ना हो। मम्मी चली गई है, मॉम हैज गॉन। यदि आ गई है तो mom has come. Raina out हो गया है, Raina has got out. Run out हो गया है तो कहेंगे Raina has got run out.
मैंने सुन लिया है। I have heard. I have heard. मैंने फ़ोन कर लिया है। I have phoned. Phone करने के लिए वर्ब रहेगी फ़ोन। क्लियर? फ़ोन जो शब्द है वो नाउन भी है और वर्ब भी है। तो फ़ोन करने के लिए वर्ब फ़ोन और इसकी third form phoned. I have phoned. उसने बात कर ली है। He has talked. He has talked. Discuss कर लिया है तो he has discussed. उसने बता दिया है। He has told. Tell की third form told. He has told. मैंने अपना काम खत्म कर दिया है। I have done my work. उसने उसका काम खत्म कर दिया है तो he has done his work. उसने होमवर्क खत्म कर लिया है। उसने ही he has finished his homework. He has finished his homework. उसने उसका तो ही सब्जेक्ट में और हिज लड़की है तो कहेंगे सी और हिज की जगह आएगा हर। क्लियर? सब्जेक्ट में सी और उसका ऑब्जेक्टिव फॉर्म रहेगा हर। यदि सब्जेक्ट में सी है तो ऑब्जेक्ट में क्या रहेगा हर। क्लियर? जैसे सब्जेक्ट में यदि आई है तो हम ऑब्जेक्ट में यूज करते हैं माय, वैसे ही है तो हिज और सी रहेगा तो रहेगा हर, और वी है तो अवर। ये चीज़ हम स्टार्टिंग में ही देख चुके हैं, इसलिए पुराने वीडियो को क्रम से जरूर देखें ताकि हर चीज़ आपको क्लियर हो। तो he has finished his homework, उसने अपना काम खत्म कर लिया है। लड़की है तो कहेंगे she has finished her homework. वह सो चुका है। He has slept. वह भूल चुका है। He has forgot. Guest आ चुके हैं। Guest has come. Train आ चुकी है। Train has arrived. Train के आने के लिए वर्ब आती है अराइव्ड और जाने के लिए डिपार्चर। तो ट्रेन हैज अराइव्ड, ट्रेन आ चुकी है। बस जा चुकी है। Bus has gone. हम मंदिर पहुंच चुके हैं। We have reached temple. हम बाजार पहुंच चुके हैं। We have reached market. हम दिल्ली पहुंच चुके हैं। We have reached Delhi.
मैंने उसे सब कुछ बता दिया है। I have told him everything. मैंने, इसलिए सब्जेक्ट में आई उसे, इसलिए इधर अदर वर्ड्स में हिम, उसके लड़का है इसलिए हिम, और लड़की रहती तो हम कहते हैं हर। और सब कुछ के लिए इंग्लिश वर्ड एवरीथिंग, और वर्ब रहेगी टेल की थर्ड फॉर्म टोल्ड, बताने, जिसका अर्थ होगा I have told him everything. उसने मुझे सब कुछ बता दिया है, कि उसने मुझे सब कुछ बता दिया है, तो he has told me everything. He has told me everything. लड़की है तो she has told me everything. नाम किसी का लेना चाहे कि राज ने मुझे सब कुछ बता दिया है, तो Raj has, Raj has told me everything. Clear? Mili ने एक गाना गाया है। Mili has sang a song. Mili has sang a song. Competition में गाया है तो Mili has sang a song in competition. School में गाया है, Mili has sang a song in school. Riya ने सर से बात कर ली है। Riya has talked with sir. Riya has talked with sir. मैंने मैनेजर से, सॉरी, मैं मैनेजर से मिल चुका हूँ। I have met to manager. वह मुझसे पहले भी मिल चुका है। वह मुझसे पहले भी मिल चुका है। He has met me before. पहले भी के लिए वर्ड आएगा बिफोर, मतलब पहले, और मिलने के लिए वर्ब आएगी मीट, और मीट की third form met. He has met me before. वह मुझसे पहले भी मिल चुका है, मुझसे है इसलिए मी। राजू से मिल चुका है तो he has met Raju before. वह राजू से भी पहले मिल चुका है, तो मी की जगह किसी का नाम भी हम बोल सकते हैं। शर्मा जी ने पुराना मकान बेच दिया है। Sharma ji has sold old house. Sharma ji has sold old house. पुरानी गाड़ी बेच दी है। Sharma ji has sold old car. Aamir ने नई कार खरीदी है। Aamir has purchased new car. खरीदने के लिए word purchase, third form purchased, या बाय भी बोल सकते हैं, तो बाय की थर्ड फॉर्म हो जाएगी bought. Aamir has bought new car. Pihu पैदल दुकान की तरफ गई है। Pihu has walked towards shop. की और के लिए वर्ड आएगा टूवर्ड्स, पैदल जाने के लिए walk, third form walked. Pihu has walked towards shop.
कोहली ने आज अच्छा खेला है, अच्छा प्रदर्शन किया है, तब हम कहेंगे Kohli has played well today. Kohli has played well today. Dhoni ने अच्छा खेला है तो कहेंगे Dhoni has played well today. Clear. India ने 311 रन बनाए हैं। India has scored 311 runs. Clear. Run करने के लिए, अंक मिलने के लिए या रन बनाने के लिए वर्ब आएगी स्कोर और उसकी थर्ड फॉर्म हो जाएगी स्कोर्ड। तो India has scored 311 runs. Pathan ने चार विकेट लिए हैं। Pathan has taken four wickets. मैंने कार में पेट्रोल भरवा लिया है तो I have fuelled in car. Petrol डलवाने के लिए फ्यूल वर्ब रहेगी और third form fuelled. I have fuelled in car. ईंधन भराने के लिए एक्चुअली फ्यूल मीन्स ईंधन डलवाना या भरना। मैंने राज को पुकारा या बुलाया है, मैंने राज को आवाज़ दी है या राज को बुलाया है तो वर्ब रहेगी कॉल। सेंटेंस होगा I have called to Raj. Raj को बुलाया है, I have called to Raj. मैंने राज को आवाज़ दी है, I have called to Raj. उसने मुझे फ़ोन किया है, He has made phone call to me. उसने मुझे फ़ोन किया है तो he has करने के लिए मेड वर्ब का यूज़ किया है, फ़ोन किया इसलिए फ़ोन कॉल, फ़ोन के लिए फ़ोन कॉल और टू मी मुझे के लिए टू मी, उसे के लिए टू हिज. राज को किया है तो he has made phone call to Raj. Me की जगह जिसको भी हम किया है वहाँ बोल सकते हैं। मैंने उसे फ़ोन किया है, मैंने तो सब्जेक्ट में रहेगा आई और आई के साथ have, I have phoned him. तो हम दो तरीके से बोल सकते हैं फ़ोन करना, या तो मेड बोल सकते हैं और फिर साथ में फ़ोन कॉल, या डायरेक्ट हम वर्ब यूज़ करेंगे फ़ोन, फ़ोन करने के लिए फ़ोन, थर्ड फॉर्म फ़ोन। तो I have phoned him, लड़का है तो हिम, लड़की है तो her, I have phoned him या हर। राजू ने मेरे जूते पहने हैं, Raju has put on my shoes. मेरी शर्ट पहनी है तो पुट ऑन माय शर्ट, इस प्रकार से हम कह सकते हैं। मैंने बैग व चाबी रख ली है, I have kept bag and key. I have kept bag and key. रखने के लिए वर्ब कीप, उसकी थर्ड फॉर्म केप्ट। वह अपना बैग ले चुका है कि उसने उठा लिया है, रख लिया है, तो he has taken his bag. He has taken his bag. लड़की है तो she has taken her bag. हमने हमारा बैग ले लिया है तो we have taken our bag.
मैंने कार पार्किंग में खड़ी की है। I have parked car in parking area. Car खड़ी करने के लिए पार्क, हम बोलते हैं कि पार्क कर दो, तो वर्ब भी रहेगी पार्क और थर्ड फॉर्म हो जाएगी पार्कड। तो I have parked car in parking area. उसने मुझे फ़ोन नहीं किया है, तो नेगेटिव सेंटेंस है ये, इसलिए हेल्पिंग वर्ब हैज़ या हैव के बाद नॉट लगेगा। तो he has not phoned me, he has not phone me. Raju ने मुझे फ़ोन नहीं किया, तो Raju has not phoned me, ऐसा हम कह सकते हैं। उसने मुझे निमंत्रण नहीं दिया है। He has not invited me, he has not invited me. मैंने उसे नहीं देखा है। I have not seen him, I have not seen, seen him. उसने मुझे नहीं देखा है। उसने, उसकी बात कर रहे हैं तो सब्जेक्ट में रहेगा he, he has not seen और मुझे के लिए ऑब्जेक्ट में me, he has not seen me. हम पहले नहीं मिले हैं, हम के लिए सब्जेक्ट में वी, तो we have not met before, we have not met before. Nishi ने खाना नहीं खाया है। Nishi has not taken food. खाने के लिए वर्ब रहेगी टेक की थर्ड फॉर्म टेकन, और खाने को कहेंगे फूड। उसने चाय नहीं पी है। उसने, लड़का है तो ही, he has not had tea. तो यहाँ कंफ्यूज ना हो, क्योंकि कुछ खाने या पीने के लिए वर्ब टेक और हैव दोनों का यूज करते हैं। क्लियर? तो हैव यदि हम यूज करते हैं वर्ड, वर्ब खाने के लिए तो उसकी थर्ड फॉर्म हो जाएगी हैड। तो ये है वर्ब और ये है हेल्पिंग वर्ब। क्लियर? तो हमारी वर्ब है यहाँ पर हैव और हैव की थर्ड फॉर्म हैड, तो he has not had tea. Clear कि उसने चाय नहीं पी है। याद रहेगा कि पीने या खाने के लिए दो वर्ब का हम यूज करते हैं, टेक और हैव। राज ने फीस जमा नहीं की है। Raj has not paid fees. उसे चाबी नहीं, उसे चाबी कहीं भी नहीं मिली है, कि उसने सब कुछ ढूंढ लिया पर चाबी कहीं भी नहीं मिली। तो he has not found key anywhere, कहीं भी नहीं के लिए वर्ड रहेगा एनीवेयर। मिलने के लिए वर्ब रहेगी फाइंड और उसकी थर्ड फॉर्म फाउंड। चाबी को कहेंगे key. He has not found key anywhere, उसको चाबी कहीं पर भी नहीं मिली।
वीरू ने दो जीन्स और एक शर्ट बाजार से लाए हैं। तो Veeru has bought two jeans and one shirt from market. Clear? Verb buy खरीदने के लिए उसकी third form bought. Veeru has bought two jeans and one shirt from market. उस मैं उसके खाते में पाँच हजार रुपये जमा किए हैं। I have deposited five thousand rupees in account. Clear? मैं कि मैंने खाते में पाँच हजार रुपये जमा किए हैं, तो I have deposited five thousand rupees in account. जमा करने के लिए अकाउंट वगैरह में वर्ब डिपॉजिट का यूज करते हैं और निकालने के लिए विड्रॉल। उसने दस हजार रुपये एटीएम से निकाले हैं। He has withdrawn ten thousand rupees through ATM. He has withdrawn ten thousand rupees through ATM. Clear? निकालने के लिए विड्रॉन वर्ड का यूज करते हैं और एटीएम की सहायता से, इसलिए इसमें थ्रू प्रीपोजिशन का यूज करेंगे हम। सर ने राहुल को सजा दी है। Sir has punished Rahul. Sir has punished Rahul. हमने अभी तक केक नहीं काटा है। We have not cut cake yet. Yet जो शब्द है आखिरी में, उसका मतलब होता है अभी तक, कि कोई काम अभी तक नहीं हुआ है। We have not cut the cake yet. वह अभी तक नहीं आया है। वह अभी तक नहीं आया है। He has not come yet. मैं अभी तक नहीं गया हूं। I have not gone yet. हम मंदिर नहीं गए हैं। We have not visited temple. हम अभी तक मंदिर नहीं गए हैं, तब हम कहेंगे कि we have not visited temple yet. हमने निशी का बर्थ प्रथम जन्मदिवस मनाया है। We have celebrated first birthday of Nishi. क्या राज आ गया है? अब इंटरोगेटिव सेंटेंस देखेंगे, प्रश्नवाचक वाक्य देखेंगे हम। क्या राज आ गया है? तो क्या सिंपल हो रहा है, काम हुआ है या नहीं हुआ है, मतलब हेल्पिंग वर्ब से सेंटेंस स्टार्ट होगा, इंटरोगेटिव वर्ड नहीं लगेगा, तो सेंटेंस होगा हैज राज कम, क्या वह आ गया है? हैज ही कम। क्लियर? क्या तुमने खाना खा लिया है? Have you taken food. क्या तुमने चाय पी ली है? तो कहेंगे हैव यू टेकन टी. क्या तुमने आइसक्रीम खा ली है? Have you taken ice cream. Clear?
क्या वह चले गए हैं? हैज़ ही गॉन राज कैसे आया है? कैसे? मतलब इंटरोगेटिव वर्ड हाउ तो हाउ हैज़ राज गॉन क्या वह चले गया? तो हैज़ राज गॉन क्या राज चले गया? तो हैज़ राज गॉन कैसे गया? तो हाउ राज राज गॉन कहाँ गया? वेयर हैज़ राज गॉन इस प्रकार से हम सेंटेंस बोल सकते हैं। वह कहाँ गया है? Where has he gone clear हमारा क्वेश्चन यही होता है, किसने पूछा कि वो चले गया? तो दूसरा क्वेश्चन हम कहते हैं कि वह कहाँ गया? तब हम कहेंगे कि where has he gone where has he gone लड़की है तो वेयर हैज़ she gone वह क्यों गए हैं? क्यों गया है? वाई हैज़ ही गॉन या वाई हैज़ she gone क्या तुमने फॉर्म जमा कर दिया है? Have you submitted form have you submitted form जमा करने के लिए वर्ब रहेगी सबमिट और third form submitted have you submitted form कहाँ तुमने फॉर्म जमा किया है? तो where have you submitted form कब जमा किया है? तब कहेंगे when have you submitted form क्या तुमने मेरी बुक लाई है? Have you brought my book verb रहेगी ब्रिंग लाने के लिए और third form brought have you brought my book क्या तुमने मेरे पैसे लाए हैं? Have you brought my money क्या तुमने मेरा बैग लाया है? Have you brought my bag क्या तुमने मेरा पेन लाया है? Have you brought my pen इस प्रकार से हम सेंटेंस कह सकते हैं। क्या तुमने आमिर को फ़ोन किया है? Have you phone to Aamir क्या तुमने राज को फ़ोन किया है? Have you phone to Raj इस प्रकार हम बोल सकते हैं। क्या तुमने होमवर्क किया है? Have you done homework क्या तुमने तुम्हारा काम किया है? Have you done your work क्या तुमने इसे हल कर लिया है? Have you solved it have you solved it क्या तुमने इसे हल कर लिया है? क्या उसने यह हल कर लिया है? क्या उसने यह हल कर लिया है? तो has he solved it clear जैसा कि हमने, मैं मैं कहते आ रहा हूँ कि कोई क्रिया हुई है या नहीं हुई है तो हल क्रिया कौन सी यहाँ पे सॉल्व करना या हल करना? तो हल किया या नहीं किया? केवल इतना ही पूछ रहे हैं तो सेंटेंस चालू होगा हेल्पिंग वर्ब से। क्लियर हैज़ या हैव से। क्या राज ने तुम्हें कुछ बताया है? Has Raj told you something कुछ के लिए वर्ड रहेगा something has Raj told you something राज ने तुम्हें क्या बताया है? क्या एक्स्ट्रा कुछ पूछना चाह रहे थे इंटरोगेटिव क्या के लिए? व्हाट तो सेंटेंस हो जाएगा what Raj has sorry what has Raj told you what has Raj told you Raj ने तुम्हें क्या बताया है? क्या पूछा है? तो वर्ब रहेगी आस्क उसकी थर्ड फॉर्म आस्क्ड तो what has Raj asked you what has Raj asked you Raj ने तुमसे क्या पूछा है? गोगी को कहीं देखा है क्या? तो इसी प्रकार से हम क्वेश्चन सामान्य रूप से पूछते हैं तुमने क्या मेरा पेन कहीं देखा है? तुमने मेरी शर्ट कहीं देखी है? तुमने मेरे जूते कहीं देखे हैं? तुमने मेरा मोबाइल कहीं देखा है? इसी प्रकार के हम क्वेश्चन सामान्य बोलचाल में पूछते हैं। तो उसी तरीके का क्वेश्चन हम सामने वाले से कहते हैं। तो सामने वाले के लिए सब्जेक्ट में you clear और देखा है कि क्रिया हुई है या नहीं, इसलिए सेंटेंस चालू होगा हेल्पिंग वर्ब से। तो सामने वाले को बोल रहे हैं इसलिए you subject है, इसलिए हेल्पिंग वर्ब रहेगी हैव. सेंटेंस चालू होगा हैव से। हैव यू सीन, देखने के लिए वर्ब सी का third form seen. Have you seen Gogi somewhere, कहीं मतलब समवेयर। और जिस भी चीज़ गोगी है तो गोगी, पेन है तो पेन, शर्ट है तो शर्ट, गोगी की जगह पर हम यूज करेंगे। जैसे have you seen Gogi somewhere, क्या तुमने मेरा गोगी, गोगी कहीं देखा है? तुमने मेरा पेन कहीं देखा है या पेन कहीं देखा है? Have you seen my pen somewhere, have you seen my mobile somewhere, have you seen my shirt somewhere, have you seen my glasses somewhere. तो इस प्रकार हम सेंटेंस बोल सकते हैं। क्या हम पहले भी मिल चुके हैं? Have we meet before, have we meet before, क्या हम पहले भी मिल चुके हैं? क्लियर। तो इस वीडियो में बस इतना ही। पसंद आया है तो कमेंट करके ज़रूर बताएं, लाइक करें और नए देखने वाले चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, बेल बटन पर क्लिक कर लें ताकि आने वाले नए वीडियो आपको मिलते रहें। Thank you.